Hey guys welcome back to the channel मैं हूँ वर्षा और मैं बहुत वेलकम करती हूँ आपका urban body care में। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे हेल्दी हेल्दी खाने खा रहे होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। सो गाइस आज की जो वीडियो है, आप मेरा मेकअप लुक देख के समझ ही गए होंगे कि आज का जो मेकअप लुक है, आज हम क्रिएट करने वाले हैं स्मोकी black smokey eye का आज मेकअप tutorial है और साथ ही साथ में मैं आपको पूरा फुल मेकअप बताने वाली हूँ इस आई मेकअप के साथ। एंड गाइस ट्रस्ट मी ये बहुत ही इजी है करना और साथ ही साथ में अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे जाके सब्सक्राइब बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा और साथ ही साथ में बेल आइकन को प्रेस करिएगा सो that मैं जो भी नई वीडियोस लाई उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। सो गाइस चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ओके गाइस तो मैंने सबसे पहले अपने फेस पे लगाया है सीरम, उसके बाद मैंने लगाया है मॉइस्चराइज़र, देन अभी मैं लगा रही हूँ सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर जो कि ये इनसाइट का प्राइमर है। और साथ ही साथ में इसके बाद मैंने यहाँ पे लगाया है फाउंडेशन। फाउंडेशन के लिए मैं यहाँ पे फिटमी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ और मैंने अपने फाउंडेशन में ऐड किया है four to five drops of coconut oil. और अगर आपने नहीं देखा है कि मैंने कोकोनट ऑयल क्यों मिक्स किया है, ये मैंने कोकोनट ऑयल मिक्स किया है सो that जो मेरा मेकअप बेस है वो बिल्कुल ही फ्लॉलेस रहे और ग्लोई ग्लोई रहे। सो, इसमें अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा है तो आप ये वीडियो मेरा देख सकते हैं। सो गाइज़ यहाँ पे मैंने अपने फाउंडेशन को जो ब्लेंड किया है एक गीले ब्यूटी ब्लेंडर से इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लिया है। एंड मेकअप को ब्लेंड करना बहुत ही ज़रूरी है हमारे फाउंडेशन को, सो that हमारा जो ये जो लुक है बिल्कुल ही नेचुरल लगे अब और पैची ना लगे। सो, जब हमने अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर लिया, इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का कंसीलर। एंड ट्रस्ट मी ये बहुत ही अच्छा कंसीलर है, इसको आपको ब्लेंड करना बहुत ही ईजी है। मैं जहाँ जहाँ मेरा एरिया जो डार्क है वहाँ वहाँ मैं एरिया को कंसील कर रही हूँ, जैसे मेरे अंडर आइज़, मेरी आईलिड और मेरे होठ के कॉर्नर्स के एरिया में जो मुझे ब्लैक लग रहा है मैं वहाँ पे हाईलाइट कर, मैं कॉन्टोरिंग कर रही हूँ। देन मैंने सेम ब्यूटी ब्लेंडर लिया है और उसकी हेल्प से मैं अपने कॉन्टोर को ब्लेंड करूँगी। एंड एंड गाइस ब्लेंडिंग करना अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसका भी वीडियो देख सकते हैं, there is a detailed video on my YouTube channel. इसके बाद हम करने वाले हैं अपने फाउंडेशन को जो हमने आई पे मेकअप किया है उसको हम पूरा पैक करने वाले हैं ताकि हमारे पास कोई भी क्रीज लाइंस ना रहें जब हम इस पर कोई भी आई मेकअप करें तो। सो मैंने यहाँ पे अच्छे से एक लूज़ पाउडर की हेल्प से पूरे अपने आईज़ को पैक कर लिया है। इसके बाद में हम यहाँ पे लगाने वाले हैं सेलो टेप गाइस। ये मैं इसलिए लगा रही हूँ सो that मैं जो भी आई लुक क्रिएट करूँ बिल्कुल शार्प आए। अगर आप बिगनर हैं, आप बिल्कुल नए हैं आई लुक क्रिएट करने में और स्मोकी आई लुक आप पहली बार क्रिएट करेंगे तो प्लीज़ आप ये सेलो टेप का ज़रूर यूज़ करिएगा। नॉर्मल सेलो टेप है जो हम अपने घरों में यूज़ करते हैं, सिंपली मैंने उसको इस तरीके से पेस्ट कर लिया है जितनी जिस हिसाब से मुझे अपने विंग चाहिए। यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मेबलिन का जेल आईलाइनर, जेल आईलाइनर काजल और यहाँ पे मैंने लिया है एक फ़्लैट ब्रश और फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैं अपने जेल काजल को इस तरीके से अपने आईज़ पे डिपॉजिट करूँगी। इनर कॉर्नर पे थोड़ा कम करूँगी और आउटर कॉर्नर पे ज़्यादा करूँगी। एंड इसको आप जब भी डिपॉजिट करेंगे गाइज़ ये बहुत ही आपका क्लियर मतलब बहुत ही साफ़ सुथरा नहीं होना चाहिए, अनइवन रहेगा तो भी चलेगा बिकॉज़ इसके ऊपर ये हमारा भी फ़र्स्ट लेयर है, इसके बाद अभी हम और लेयर्स करेंगे। सो, मैं अपने दोनों आइज़ पे सेम तरीके से कर लूँगी। अगर आपके पास जेल आईलाइनर काजल नहीं है तो आप नॉर्मल काजल से भी कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं उसकी भी वीडियो आपके लिए सून अपडेट कर दूँगी। सो, ये रहा हमारा हो गया है, हमने बेस लगा लिया है। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड का पैंथर। ये जो शेड है इसका शेड का नाम है पैंथर एंड ये बहुत ही अच्छा है, बहुत ही पिगमेंटेड है गाइस एंड आई होप ये हंड्रेड रुपीज़ के अंडर का शेड है और इसका पिगमेंटेशन बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग है। सो, आप इस तरीके से अपने पूरे आईज़ पे सेम ब्रश जो फ्लैट ब्रश है उसकी हेल्प से पूरे अपने आईज़ पे अच्छे से इस शेड को अप्लाई कर लेंगे सो that ये हमारे आईज़ पे बिल्कुल वेलवेटी लुक देगा। सो सेम तरीके से मैं अपने बोथ आईज़ पे कर ले रही हूँ। आप देख सकते हैं सेलो टेप लगाने की वजह से हमारे जो एजेस हैं वो कितने ज़्यादा शार्प हैं। सो, यही फ़ायदा है हमारा सेलो टेप लगाने का। जब मैं सेलो टेप निकालूंगी तो आप बिल्कुल इसका डिफरेंस देख सकते हैं कि कितना अच्छा इसका रिजल्ट आया है। सो, यहाँ पे हमने कर लिया अपना बेस रेडी। अब मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ लूज़ ग्लिटर जो कि सेम ब्लैक कलर का है। और यहाँ पे मैं क्या करूँगी, मेकअप फिक्सर को अपने फ्लैट मेकअप ब्रश से, दूसरा मेकअप ब्रश है गाइस, उस पर स्प्रे करूँगी। देन इसको अपने आईज़ पे सिंपली मेकअप फिक्सर को अप्लाई करूँगी। जब मैं मेकअप फिक्सर को अप्लाई कर लूँगी अपने आईज़ पे अच्छे तरीके से, देन मैं लूँगी लूज़ पाउडर इसी ब्रश में और उसको अपने आई मेकअप पे पेस्ट कर लूँगी। एंड ये तरीका है लूज़ पाउडर को फिक्स करने का, इससे आपको बिल्कुल भी कोई भी फॉल आउट नहीं होता है और आपके आईज़ पे ये लूज़ पाउडर काफ़ी देर तक लगा रहता है, जब तक आप इसे रिमूव नहीं करेंगे ये लॉन्ग लास्टिंग रहता है। सो गाइज़ यहाँ पे मुझे थोड़ा अच्छा ग्लैमरस लुक चाहिए था, इसीलिए मैंने यहाँ पे ग्लिटर यूज़ किया है। अगर आपको सिंपली ब्लैक स्मोकी आईज चाहिए होगी तो आप ग्लिटर मत यूज़ करिएगा। मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा ग्लिटर को डस्ट ऑफ कर लिया है। देन यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ आईलाइनर। आईलाइनर के लिए गाइज़ आजकल मैं ब्लू हेवन का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। अर्लियर मैं जेल काजल ही यूज़ करती थी मेबलिन का, बट ये मुझे बहुत ही हैंडी लगता है और इससे विंग क्रिएट करना बहुत बहुत सुपर ईजी है। सो अगर आप बिगनर हैं तो आप बिल्कुल एक बार ट्राई करें, एक बार ब्लू हेवन के काजल से स्टार्ट करना। सो गाइज़ ये मैंने दोनों आपको ये देखिए रिजल्ट गाइज़, आप देख सकते हैं कितना शार्प आया है मेरा विंग। अगर आपका हाथ क्लियर नहीं है, फ्लक्चुएट करता है, कांपता है, तो आप इस तरीके से ट्राई करिए। सो गाइज़ ये देखिए मेरा हो गया है मेकअप लुक रेडी। यहाँ पे जो भी हल्का फुल्का फॉलो आउट था ग्लिटर का, मैंने उसी सेलो टेप की हेल्प से उसे निकाल दिया है। यहाँ पे मैं कर रही हूँ अपने आईब्रो को फिल। आईब्रो फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे भी यूज़ किया है वेट एंड वाइल्ड का आईब्रो फिलिंग पैलेट और यहाँ पे मैं जो शेड यूज़ कर रही हूँ, मैं यूज़ कर रही हूँ ब्राउन शेड। एंड इससे अपने आईब्रोज़ को फिल करने से लुक बहुत ही नेचुरल आती है, सो मुझे ये काफ़ी सही लगता है। अब मैं यहाँ पे करने वाली हूँ कॉन्टोरिंग। कॉन्टोरिंग के लिए मैंने लिया है यहाँ पे लाइट चॉकलेट शेड और इसको जो कॉन्टोरिंग करने का तरीका है, आप अपने ऊपर सर के ऊपर के साइड से बिल्कुल ई शेप में आते हैं और कॉन्टोर करते हैं। एंड गाइस कॉन्टोर करने से ये होता है कि आपके जो फेस का शार्पनेस है बहुत ही क्लियर निकल के आता है और आपका फेस बिल्कुल शार्प और बहुत ही ग्लैमरस लगता है। सो, यहाँ पे भी डबल कंटूरिंग करना बहुत ही ज़रूरी है सो दैट हमारी डबल चिन ना पता चले। सो, यहाँ पे मैंने अपने नोज़ को भी कंटूर कर लिया है और नोज़ को कंटूर करने के लिए मैं सिंपली अपने हैंड से उसको ब्लेंड कर लूँगी। सो, यहाँ पे मैंने ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ ब्लश। ब्लश यूज़ कर ब्लश यूज़ करना आप चाहे तो लिक्विड भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। अभी रिसेंट में मेरे पास पाउडर ब्लश है, सो इसीलिए मैं पाउडर ब्लश यूज़ कर रही हूँ। एंड गाइज़ ये हो गया मेरा ब्लश कंप्लीट। इस तरीके से आपको ब्लश लगाना है एंड नोज़ पे थोड़ा ब्लश लगाने से थोड़ा नेचुरल लुक आता है। सो, मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मार्स एंड को का कॉन्टोरिंग एंड हाईलाइटिंग स्टिक और ये बहुत ही अच्छी स्टिक है और इसको ब्लेंड करना बहुत ही सुपर इजी है। सो, मैं अपना ये एरिया हाईलाइट करना चाहती थी सो दैट लाइट्स फॉल हो तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगे। सो, मैंने सिर्फ यही एरिया को हाईलाइट किया है। अगर आप अपने आईब्रोज़ के ऊपर भी करना चाहें तो आप वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, चीक्स पे यूज़ करना चाहें वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं। सो, ये देखिए ये कितनी अच्छी तरीके से ब्लेंड हो गया हमारी फेस पे। बिल्कुल ही मैंने just two to three times dab किया और ये ब्लेंड हो गया। एंड गाइज ये बहुत ही अच्छा स्टिक है, आप ये एक मस्ट हैव है आपके पास अगर आप बिगिनर हैं। सो गाइज यहाँ पे मैंने यूज़ किया है हाईलाइटिंग। हाईलाइटर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया स्विस ब्यूटी का highlighter. And guys fan brush से सिंपली लिया है और इसको हाईलाइट किया है। मैंने थोड़ा अपने लिप्स को भी हाईलाइट किया है बिकॉज ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। सो, यहाँ पे मैंने अपने चीक को हाईलाइट किया है। बिल्कुल ही लाइटली हैंडेड हाईलाइट करना, बहुत ही लाइट हैंडेड करेंगे आप। जितनी लाइट हैंडेड हाईलाइटिंग करेंगे हाईलाइटर उतना ही ब्यूटीफुल निखर के आता है।
सो गाइस हाईलाइट के बाद मैंने यहाँ पे अपने आईब्रोज को हाईलाइट कर लिया है और गाइस मैंने ऑफ कैमरा जो है मैंने अपने लैशेस लगा लिए थे और साथ ही साथ में मैंने अपने वाटर लाइंस पे काजल लगा लिया था। सो गाइस अब यहाँ पे हम अप्लाई कर रहे हैं लिपस्टिक। लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लिक्विड लिपस्टिक क्योंकि मुझे ये सही लगती है अप्लाई करने में, इसका शेड भी बहुत ब्यूटीफुल लगता है। सो गाइज़ ये रहा मेरा फाइनल लुक जो कि मैंने क्रिएट किया है।
गाइस आई होप आपको मेरा ये लुक अच्छा लगा होगा। इन द केस आपको कोई भी ऐसी चीज़ें जो मेरी समझ में ना आई हो या मुझसे कोई भी गलती हो गई तो please sorry for that. And guys अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। Till then guys bye bye, take care, healthy healthy खाने खाइए, हेल्दी रहिए, अपना ख्याल रखिए, बाय बाय।